नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र 19 से 23 दिसंबर तक। Jharkhand विधानसभा के शीतकालीन सत्र का आगाज 19 दिसंबर से होगा, जो कि 23 दिसंबर तक चलेगा। शीतकालीन सत्र में सूबे की हेमंत सोरेन सरकार अपना दूसरा अनुपूरक बजट पेश करेगी। बता दें कि राज्यपाल रमेश बैस ने बीते मंगलवार को शीतकालीन सत्र के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इससे पहले मंत्रिपरिषद की बैठक में मानसून सत्र के सत्रावसान के प्रस्ताव को मंजूरी देकर राजभवन भेजा गया था। गौरतलब है कि मानसून सत्र का सत्रावसान नहीं किया गया था, इसलिए 5 सितंबर और 11 नवंबर को दो विस्तारित सत्र बुलाए गए थे। मानसून सत्र के सत्रावसान प्रस्ताव को भी राज्यपाल रमेश बैस की मंजूरी मिल गई है। गौरतलब है कि संवैधानिक प्रावधानों के मुताबिक विधानसभा के दो सत्रों के बीच छह माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। 11 नवंबर को आहूत एक दिवसीय विस्तारित सत्र के बाद सरकार के सामने तत्काल सत्र आहूत करने की बाध्यता नहीं थी। हालांकि सरकार ने शीतकालीन सत्र बुलाया है। इस सत्र में चालू वित्तीय वर्ष का द्वितीय अनुपूरक बजट पेश किया जाना है। इस बीच Jharkhand के ताज़ा सियासी हालात के मद्देनजर हंगामे के भी आसार हैं। Jharkhand में मौसम अलर्ट जारी। राजधानी Ranchi सहित राज्य भर में ठंड लगातार बढ़ रहा है। पश्चिम दिशा से चलने वाली तेज पछुआ हवा के चलते राज्य के कई इलाकों में शीतलहर की स्थिति है। अब यह मौसम जानलेवा भी साबित हो रहा है। Ranchi के रिम्स में हर दिन ब्रेन स्ट्रोक और हार्ट अटैक का शिकार होकर क्रिटिकल केयर सेंटर पहुंचने वालों की संख्या सामान्य दिनों की अपेक्षा 15 से 20 प्रतिशत बढ़ गई है। बता दें, रिम्स के क्रिटिकल केयर के हेड डॉक्टर प्रदीप भट्टाचार्य ने बताया है कि ऐसे मरीजों जो उच्च रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर से ग्रस्त होते हैं लेकिन अनजान होते हैं, इस मौसम में सर्दी की वजह से उनकी आर्टरी सिकुड़ जाती है, जिससे वह रक्त का दबाव सही नहीं पाता और हेमरेज हो जाता है। Jharkhand के 400 आजीविका दीदियों को सीएम ने किया सम्मानित। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने लोहरदगा, लातेहार और गुमला जिले की आजीविका से आत्मनिर्भर और सक्षम बनी 400 दीदियों को सम्मानित कर आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित किया है। उन्होंने कहा है कि आत्मनिर्भर बन चुकी ये दीदियां अन्य दीदियों के लिए ऊर्जा स्रोत है। दी नज इंस्टीट्यूट की ओर से आयोजित Jharkhand की दीदियों का स्नातक समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य की मजबूती के लिए जरूरी है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था का मजबूत होना। उन्होंने कहा है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था तभी मजबूत बनेगी जब ग्रामीण अपने पैरों पर खड़े होंगे।
Jharkhand के बच्चों की भाषा और गणित पर मजबूत पकड़। कक्षा तीन तक के बच्चों की पढ़ाई की स्थिति को लेकर हुए सर्वे में Jharkhand के बच्चों ने बेहतर प्रदर्शन किया है। इसके लिए केंद्रीय मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा देश भर में सर्वे कराया गया था। एनसीईआरटी के देखरेख में हुए सर्वे की रिपोर्ट भारत सरकार ने जारी कर दी है। रिपोर्ट में कक्षा तीन तक के बच्चों के भाषा व गणित की बेसलाइन स्थिति की जानकारी ली गई। Jharkhand में अंग्रेजी, हिंदी, उर्दू व बांग्ला विषय की परीक्षा ली गई थी। इसमें बच्चों ने बेहतर प्रदर्शन किया है। बता दें, राज्य के दो सौ तिहत्तर स्कूलों का चयन सर्वे के लिए किया गया था। इसमें सरकारी स्कूलों के साथ सरकारी सहायक प्राप्त स्कूल व निजी स्कूल के बच्चे भी शामिल हुए थे। स्कूलों के अट्ठाईस सौ नौ बच्चे सर्वे में शामिल हुए थे, जिसमें पाँच सौ तिहत्तर शिक्षकों के सहयोग से सर्वे पूरा किया गया है। हर घर नल में Jharkhand बड़ा पीछे। हर घर में नल से पानी पहुँचाने के मामले में Jharkhand काफ़ी पीछे है। यह योजना लक्ष्य से पिछड़ गया है। वर्ष 2022-23 में कुल 22 लाख ग्रामीण घरों में नल से पानी पहुंचाना था, लेकिन यहाँ दिसंबर में अब तक मात्र चार लाख छियालीस हज़ार घरों में ही जल पहुँचाने में सफलता मिली है। इस तरह यहाँ इस योजना की स्थिति काफ़ी खराब है। बता दें, योजना के तहत राज्य के 24 जिलों को मिलाकर इकसठ पॉइंट दो एक लाख घरों में पानी पहुंचाना था, पर अब तक सोलह पॉइंट एक छः लाख घरों तक ही पानी पहुँचा है। योजना की स्थिति देखते हुए राज्यपाल रमेश बैस ने इसका ऑडिट कराने का फैसला लिया है। पीएम फसल बीमा का बकाया 810 करोड़ भुगतान का रास्ता होगा साफ। Jharkhand में बंद पड़े पीएम फसल बीमा योजना का वित्तीय वर्ष 2018-19 का बकाया बीमा राशि 810 करोड़ रुपए भुगतान का रास्ता जल्द ही साफ होने वाला है। राज्य सरकार अगर तीन सौ बासठ करोड़ रुपए प्रीमियम राशि बीमा कंपनियों को भुगतान कर देती है तो पीएम फसल बीमा योजना के तहत बीमा करने वाली कंपनी किसानों को 810 करोड़ रुपए भुगतान कर देगी। बता दें, पिछले दिनों कृषि मंत्री बादल पत्रलेख के साथ पीएम फसल बीमा योजना के केंद्रीय सचिव समेत केंद्रीय बीमा कंपनी के अधिकारियों की Ranchi में बैठक हुई थी। इस बैठक में कई बिंदुओं पर सहमति बनी है। कृषि मंत्री बादल ने बताया है कि वर्ष 2018 में राज्य को सुखाड़ घोषित किया गया था, जिसमें पूरे राज्य में कुल 2.40 लाख किसानों ने वित्तीय वर्ष 2018-19 में पीएम फसल बीमा कराया था। पीएम फसल बीमा के तहत उनासी करोड़ रुपए केंद्र सरकार ने भुगतान किया, लेकिन शेष 810 करोड़ रुपए भुगतान बकाया रह गया है। cm Hemant 8 दिसंबर से खतियानी जोहार यात्रा पर। Jharkhand के मुख्यमंत्री Hemant सोरेन 8 दिसंबर 2022 से खतियानी जोहार यात्रा की शुरुआत गढ़वा से करेंगे। इसको लेकर तैयारियां अंतिम चरण में है। इस संबंध में पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि गढ़वा में आयोजित यह यात्रा ऐतिहासिक होगी। इस यात्रा के माध्यम से लोगों को Jharkhand सरकार द्वारा उनके लिए किए गए कार्यों की विस्तृत जानकारी दी जाएगी। साथ ही जनता Jharkhand सरकार द्वारा किए गए ऐतिहासिक कार्यों के लिए उन्हें आभार व्यक्त करेगी। बता दें, मंत्री ठाकुर ने कहा है कि राज्य में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद से लगातार गढ़वा जिला सहित पूरे Jharkhand की तस्वीर बदल रही है।
मंत्री सत्यानंद भोक्ता का समाज ने किया बहिष्कार। Jharkhand के मंत्री सत्यानंद भोक्ता को उनके समाज से बहिष्कृत कर दिया गया है। खरवार भोक्ता समाज ने फैसला किया है कि सत्यानंद भोक्ता के घर आयोजित किसी समारोह में वे शामिल नहीं होंगे। बता दें, मंत्री ने अपने बेटे की शादी गैर भोक्ता समाज में की है, इसलिए समाज ने उनका बहिष्कार करने की घोषणा की। दूसरी तरफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन बुधवार को सत्यानंद भोक्ता के बेटे के प्रीति भोज में शामिल हुए। बता दें कि खरवार भोक्ता समाज विकास संघ ने रविवार को ही एक बैठक की थी, जिसमें मंत्री भोक्ता को समाज से बहिष्कार करने का निर्णय लिया गया। संघ के जिला अध्यक्ष जगदीश सिंह भोक्ता की अध्यक्षता में हुई बैठक में श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विकास विभाग के मंत्री सत्यानंद भोक्ता के खिलाफ कड़ी निंदा का प्रस्ताव पेश किया गया है। आकलन परीक्षा का आवेदन भरने में आ रही दिक्कत। सहायक अध्यापकों के आकलन परीक्षा का आवेदन करना परेशानी का सबब बन गया है। किसी के नाम की स्पेलिंग नहीं मिल रहा है तो किसी की जन्मतिथि, वहीं किसी के ज्वाइनिंग का प्रकार बदल गया है। बता दें, कई शिक्षकों को जहां छठी से आठवीं कक्षा की पढ़ाई के लिए वेतन भुगतान किया जा रहा है, उन्हें पहली से पाँचवीं कक्षा में डाल दिया गया है। इन समस्याओं का समाधान जिला परियोजना विभाग की ओर से कराया जा रहा है, लेकिन बोर्ड से सत्यापित नहीं होने का मामला फंसा हुआ है। इसके बिना शिक्षक आकलन परीक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे। यह आवेदन वैसे सहायक अध्यापकों को करना है जो टेट पास नहीं है। इनकी संख्या सत्रह सौ अड़तीस है। कानूनी पेच में उलझा Jharkhand नगर निकाय चुनाव। Jharkhand में नगर निकाय चुनाव कानूनी पेचीदगी में उलझ गया है। अड़तालीस नगर निकायों का चुनाव दिसंबर में संपन्न हो जाना था, लेकिन यह चुनाव कब होगा कहना मुश्किल होगा। चुनाव घोषणा होने के ठीक पहले आरक्षण का मामला विवाद में फंस गया है। Ranchi समेत कई अनुसूचित जिलों के नगर निकायों के मेयर और अध्यक्ष का पद गैर जनजातियों के लिए आरक्षित कर दिया गया है। आदिवासी संगठनों ने इसका विरोध करते हुए अदालत का दरवाजा खटखटाया है। धन्यवाद।